शनि ग्रह 2021 में वर्ष आरंभ से दिसंबर तक मकर राशि में भ्रमण करेंगे। 28 मई से 10 अक्टूबर 2021 तक शनि ग्रह वक्री अवस्था में भ्रमणशील रहेंगे। शनिदेव का मकर राशि में भ्रमण तुला राशि के लिए कैसा रहेगा, जानेंगे इस वीडियो में। मैं डॉक्टर एस के अग्रवाल आप सभी का ज्योतिष सुख समृद्धि उपाय में स्वागत करता हूं। जिन जातकों की चंद्र राशि तुला है, शनि का भ्रमण चौथे भाव में मकर राशि में रहेगा। चतुर्थ का शनि गोचर ढैया का निर्माण करता है। 2021 में तुला राशि के जातकों का विचारों में अस्थिरता रहेगी, निर्णय शक्ति कमजोर रहेगी, माता से सहयोग मिलता रहेगा, परंतु माता का स्वास्थ्य क्षीण रहेगा। वाहन से संबंधित कार्यों में खर्च होगा, परंतु इस वर्ष छोटा बड़ा कैसा भी वाहन खरीदने के योग बनेंगे। संपत्ति से संबंधित कोई तनाव बनता नजर आ रहा है। साथ ही सरकारी या कार्यालय से जुड़े कार्यों में भी विलंब के साथ सफलता मिलेगी। सिरदर्द पीड़ा व नेत्र से संबंधित कोई विकार बना रहेगा। शत्रुओं की गतिविधियों के कारण मन थोड़ा परेशान रहेगा, परंतु 30 जनवरी 2021 से 15 मार्च 2021 के मध्य का समय श्रेष्ठ कर है। विषम परिस्थितियों के साथ भी विशेष वस्तु की खरीदारी करेंगे। शिक्षा व विद्या कार्यों से जुड़े जातकों को विशेष लाभ होगा। जिन जातकों के रिश्ते की बात चल रही है उनकी इस समय अवधि में बात बनेगी। साथ ही नौकरी की तलाश कर रहे जातकों को नौकरी मिलने की पूरी संभावना है। 5 अप्रैल 2021 के बाद स्थिति में और सुधार मिलना शुरू हो जाएगा। 18 मई 2021 से 25 अगस्त 2021 तक श्रेष्ठ समय है। इस अवधि में नौकरी में पदोन्नति होगी, व्यापार में नवीन योजनाओं का विकास होगा, आय में वृद्धि होगी, आपका आत्मविश्वास बड़ा चढ़ा रहेगा। संतान से संबंधित कोई शुभ समाचार मिलेगा। इधर 25 नवंबर से वर्ष अंत तक भी समय श्रेष्ठ है। चौतरफा शुभ कार्य होंगे, व शुभ कार्य सिद्ध होंगे। कुल मिलाकर जनवरी, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर माह में थोड़ा सतर्क रहना है। लोहे के पाए के प्रभाव स्वरूप परिश्रम की अधिकता के बाद ही परिणाम मिले जुले प्राप्त होंगे। तुला राशि के जातक इस वर्ष को श्रेष्ठ बनाने के लिए एक उपाय करें। कहीं से नाव में जड़ी कील निकलवाकर उसका छल्ला बनवाकर मध्यमा की उंगली में ग्रहण करें। कार्य सिद्ध होंगे, वह तनाव मुक्त रहेंगे, साथ ही आय प्राप्ति के स्रोत मिलते रहेंगे। उम्मीद करता हूं मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक जरूर करिए। धन्यवाद।